नमस्ते स्टुदेंस, स्टांडर्ड फोर्थ, सबचेक्ट हिंदी, चेप्टर नमबर वान, नई राह, वर्क बुक पेज नमबर फोर्टिन, क्वेश्चन नमबर ट्वेंटी सिक्स स्टुदेंस, देखें, क्वेश्चन नमबर ट्वेंटी सिक्स में, चित्र में सबची पहचान कर, उनके नाम हिंदी में लिखिये, और उनमें रंग भड़िये तो यहाँ पर जो चित्र दिये गए है, उनको आपको पहचाना है, और बाद में उनके नाम हमें नीचे लिखने है, और जो चित्र है, उसमें आपको सुन्दर से जो सबची के रंग होते है, वह अच्छे से सुन्दर से रंग भड़ने है, ऑके? तो देखिए, आपको कौन-कौन सी सबजी दिखाई दे रही है पहले तो मिर्ची, फिर बेंगन, फिर आलू उसके बाद हमें क्या दिखाई देता है टमाटर, फिर ये बड़ी इसी है, वो क्या है लोकी, और भिंडी तो ये जो सबजी है, हमें दिखाई दे रही है तो ये हमें नाम नीचे लिखने है, ठीके और आपको कलर अच्छे से इन चित्रों में भरना है अब देखिए, क्वेशन नमबर 27 कोश्टक से उच्चित वाक्य चुनकर, चित्र के नीचे लिखिए तो यहाँ पर कोश्टक है, उसमें कुछ वाक्य दिए गए है और नीचे चित्र दिए गए है, तो हमें चित्रों के साथ उन वाक्यों को अच्छे से लिखना है तो पहला चित्र है, वो किसका है? कुत्ते का तो कुत्ता क्या कहता है? कुट्ता कहता है मैं भोगता हूँ तो हमें ये वाक्य है वो कोस्तक में से चुन कर हमें लिखना है कुट्ता मैं भोगता हूँ फिर दूसरा चित्र है वो किसका है हाथी का तो हाथी क्या कहता है मैं चिंगारता हूँ हाथी मैं चिंगारता हूँ फिर नेक्स्ट है तिसरा चित्र वो है शेर का तो शेर कहता है में डहाडता हूं फिर चोठा चित्र है वो है में धब का में धब कहता है में टड़ाता हूं मैं टराटा हूँ उसके बाद है पांचमा चित्र वो है बिल्ली का बिल्ली कहती है मैं म्याव म्याव करती हूँ बिल्ली कहती है मैं म्याव म्याव करती हूँ और उसके बाद है बक्री का चित्र बक्री कहती है मैं मिम्याती हूँ मैं मिम्याती हूँ मतलब की स्टुदंस यहाँ पर हमें इन सभी चित्रों के साथ उनकी आवाज को लिखना है कि वो लोग केसे बोलते हैं ठीके तो अब देखिए वर्क बुक पेज नमबर 15 पर है क्वेस्चन नमबर 28 कोष्टक से उच्चित सब्ड चुनकर खाली जगह में लिखिए खाली जगह है उसमें हमें कोष्टक में से सब्ड चुनकर लिखना है तो पहली खाली जगह है खाली जगह हिन हिनाता है मतलब की स्टुदंस यहाँ पर आवाज दी गई है उन आवाज को हमें नाम के साथ पहचान कर कोष्टक में से धुनकर लिखना है तो हिन हिना तक कौन है गोडा तो पहली खाली जगह है उसमें उत्तर आएगा गोडा फिर दूसरी है खाली जगह बल बलाता है तो बल बलाता कौन है उंट तो दूसरी खाली जगह में उत्तर आएगा उंट उंट बल बलाता है फिर next है वो खाली जगा तिसरी है उसमें लिखा है खाली जगा गुडाता है खाली जगा गुडाता है तो गुडाता कौन है बाग तो उत्तर आएगा बाग गुडाता है चोथी खाली जगा है खाली जगा फुफ कारता है खाली जगा फुफ कारता है तो फुफ कारता कुन है साप तो उत्तर आएगा साप फुफ कारता है पांचमी खाली जगा खाली जगा खोँ खोँ करता है खाली जगा खोँ खोँ करता है तो उत्तर आएगा उसमें बंडर, बंडर खों खों करता है छत्ते खाली जग़, खाली जग़ हुआ हुआ करता है, उसमें उत्तर आएगा गिडड, गिडड हुआ हुआ करता है, साथवी खाली जगा खाली जगा टायं टायं करता है टायं टायं कौन करता है तोटा तोटर आएगा तोटा टायं टायं करता है आथवी खाली जगा है खाली जगा रमभाती है खाली जगा रमभाती है तो उत्तर आएगा गाई गाई रमभाती है तो इसे ही हमें शब्ड अच्छे से लिखने हैं ठीके अब देखिए question number 29 नीचे दिये गए शब्ड कोस्तक से धुंड कर घेरा बनाईए और खाली जगम में लिखिए तो students यहाँ पर कोस्तक है उसमें कुछ शब्ड दिये गए है उन सभी शब्ड को हमें कुष्टक में से जो नीचे दिया गया है उसमें से धुंडना है और उस पर घेरा बनाना है फिर घेरा बनाने के बार वो सभी नाम यहाँ पर नीचे जो खाली जगम दी गई है उसमें लिखना है तो देखिए यहाँ पर मैंने कुछ घेरे बना लिये है तो उन घेरों के नाम भी मैंने यहाँ पर नीचे लिख लिये है तो वो नाम है टोटा, पपिता, भालू, ठठेरा, चूहा, हाथी सपेरा, बेल, मचली, कमल, ओखली, मुल्ली, गाजर, अनार, मोर, घर, इमली और पतंग तो इन सभी नामों को ढूंड कर यहाँ पर खाली जगा में लिखना है अब देखिए question number 30 किसी एक सबजी और एक फल का चित्र बना कर उसके नीचे उसका हिंडी नाम लिखिए Students, आपको यहाँ पर एक सबजी का चित्र बनाना है और उसके नीचे उसका हिंडी नाम और साथ में अंग्रेजी नाम भी लिखना है बाद में पास में सबजी का चित्र उसके पास में एक फल का चित्र भी बनाना है और फल का चित्र जो बनाओगे उसके नीचे उस फल का नाम और फिर उसका अंग्रेजी नाम भी आप लिखोगे ठीके तो देखें यहाँ पर मेंने बनाया है टमाटर और उसका स्पेलिंग लिखा है टी ओ एम ए टी ओ टो टोमेटो तो वैसे ही यहाँ पर मैंने डूसरा चित्र बनाया है फल का वो है आम का चित्र और मैंने जो नीचे लिखा है वो है आम और उसका जो अंग्रेजी स्पेलिंग है वो भी लिखा है मैंगो तो इसे ही आपको भी जो आपकी मन पसंद सबची और फल हो उसका चित्र आप यहाँ पर बनाओगे और बाद में उसका हिंदी नाम और साथ में अंग्रेजी नाम भी लिखोगे ओके यह आपको अच्छे से सब सुन्दर अक्सर के साथ आपकी वर्क बुक में लिख लेना है ओके थेंक यू